आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर मेरे पास एक ट्रू फॉल्स टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसमें कि हमारे पास एक स्टेटमेंट है और हमें बताना है कि वो स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो पहले इस स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। तो स्टेटमेंट में दे रखा है कि in association of solute the Van't Hoff factor is greater than unity. कहने का मतलब है कि जब हम solute का एसोसिएशन हो रहा होगा कहीं पे, मतलब solute जो होंगे वो एक दूसरे से कंबाइन हो रहे होंगे, तो उसका Van't Hoff factor जो होगा वो ग्रेटर देन unity, मतलब ग्रेटर देन वन होगा। कह रहे हैं कि आई ग्रेटर देन वन होगा, तो हमें ये चेक करना है कि ये सही है या गलत है। तो कोई solute है, ठीक है, तो मैं मानता हूँ वहाँ पे कि हमारे पास कोई Na करके एक solute होगा और वो एसोसिएट होकर के ए एन बना रहा होगा। तो इनिशियली अगर मैं देखना चाहूँ तो ये इनिशियली कितने, इसके वन मोल होंगे और ये ज़ीरो मोल होंगे। लेकिन कुछ समय के बाद हो जाए, मान लेते हैं इक्विलिब्रियम पे, ये क्या हो जाएगा, ये पूरा ख़त्म हो चुका होगा और ए ये जो है वन बाई एन बन चुका होगा। तो अगर हम आई लिखना चाहें Van't Hoff factor, वो क्या होता है, Van't Hoff factor होता है हमारे पास moles at equilibrium upon initial mole, तो ये वन बाई एन आ रहा है, ठीक है। और यहाँ से हम देख सकते हैं एन जो होगा वो वो क्या होगा, अगर एन अगर वन हुआ यहाँ पे, एन इक्वल्स टू वन हुआ तो हमारे पास ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, ये ए गिविंग ए, तो ऐसा नहीं हो सकता, यहाँ पे एसोसिएशन हुआ ही नहीं है, जो मॉलिक्यूल हम डाले हैं वही सेम रह गया है, तो एन इक्वल्स टू वन नहीं हो सकता। अगर हम एन इक्वल्स टू टू लें तो यहाँ पर ये दो मोल अगर हम ए का लेते हैं तो ये डाइमराइज होके ए टू बना लेता है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं अगर एन की वैल्यू जो है greater than equals to two है तो आई हमारा जो है वो लेस देन वन आएगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे आई की एन की वैल्यू टू पुट कर, कर दें तो ये हम देख सकते हैं I equals to zero point five आया है जो कि लेस देन वन है। तो एसोसिएशन हो रहा होगा तो एन की वैल्यू हमेशा टू से बड़ी हो, टू होगी या उससे ज़्यादा होगी, तो जैसे जैसे डिनोमिनेटर बढ़ता जाएगा आई की वैल्यू घटती जाएगी और ये वन से कम ही रहेगी। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि Van't Hoff factor जो होता है एसोसिएशन ऑफ solute के लिए वो लेस देन वन होता है। तो यहाँ पर हमारा जो ये स्टेटमेंट दे रखा है ये फॉल्स है, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।